Hello everyone, welcome back to Target for IQ. मेरा नाम है वैभव। जैसा कि हम सब लोग जानते हैं, 2017 में Supreme Court ने ट्रिपल तलाक को अनकॉन्स्टिट्यूशनल, असंवैधानिक घोषित कर दिया था। यानी कि अगर कोई मुस्लिम हस्बैंड अपनी वाइफ को ट्रिपल तलाक देता है, तीन बार तलाक देता है, तो अब ये जो तलाक दिया गया है इसकी कोई भी संवैधानिकता नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी इस तलाक की नहीं है। यानी कि 2017 में बोल दिया गया है कि अब आप ट्रिपल तलाक दोगे अपनी वाइफ को, उसकी कोई भी वैल्यू नहीं है, उस तलाक को हम तलाक नहीं मानेंगे। ठीक, फिर 2018 में और आई मीन 2019 में इसके रिगार्डिंग पार्लियामेंट ने एक लॉ भी पास कर दिया था कि अगर कोई भी ट्रिपल तलाक देगा तो वो इस कानून के अंतर्गत दंडनीय होगा। अब ये मैटर दोबारा से हाई कोर्ट पहुंचा है ट्रिपल तलाक से रिलेटेड कि हस्बैंड ने अपनी वाइफ को ट्रिपल तलाक दिया। अब वाइफ ने जब कंप्लेंट फाइल करी तो कोर्ट ने क्या बोला, आइए जानते हैं इस केस में। पहले केस के थोड़े से फैक्ट समझ लेते हैं, जो हमें फिर इजी हो जाएगा थोड़ा समझना कि कोर्ट ने ऐसा कहा क्यों। इन्फॉर्मेंट है, सॉरी ये इन्फॉर्मेंट लिखा है, informant filed F I R before the police station stating that his daughter victim was married to the petitioner on twelfth December 2020। यानी कि एक हस्बैंड है, आई मीन एक फादर है जिन्होंने अपनी बेटी की शादी कर ली थी 2020 में। ठीक, अब क्या हुआ, वो जो फादर है जिन्होंने अपनी बेटी की शादी करी, उन्होंने ही पुलिस में जाके एफआईआर लॉन्च कराई और कहा कि जो मेरी बेटी है जिसको तलाक दिया गया उसकी साथ, उसकी शादी दो हज़ार अट्ठा, दो हज़ार बीस में कराई गई थी पेटिशनर यानी कि उनके हस्बैंड के साथ। अब क्या हुआ है, हस्बैंड ने आई मीन फादर ने बोला है कि जब हमने शादी कराई थी तो हमने ये साफ-साफ कह दिया था कि हमारी बेटी आयुर्वेदिक डॉक्टर बनना चाहती है, और जो हस्बैंड थे उनके और जो उनके फैमिली मेम्बर्स थे, उनकी मदर, उनके फादर और उनकी सिस्टर, उन सब ने एग्री कर दिया था कि हाँ आप अगर आयुर्वेदिक डॉक्टर बनना चाहते हैं तो हम आपको पूरा सपोर्ट करेंगे। ठीक, बाद में क्या हुआ, जब शादी हो गई तो शादी होने के बाद हस्बैंड और उनके रिलेटिव्स ने डाउरी डिमांड, डिमांड करी, यानी दहेज मांगा, और दहेज वो दे भी दिए गए। यानी कि जब ये एफआईआर लॉन्च कराने गए तो लॉन्च कराते उन्होंने सारी कहानी बताई कि ऐसे ऐसे शादी हुई थी। फिर उन्होंने बोला था फादर ने कि हमारी बेटी डॉक्टर बनेगी, उन सब ने कंसेंट दे दी कि ठीक है हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाद में शादी जब हो गई तो उन्होंने दहेज की मांग करी और दहेज उन्हें दे दिया गया जो भी उन्होंने मांगा। However, the petitioner and his father started harassing the victim for bringing more dowry. यानी कि जब दहेज दे दिया गया उसके बाद और दहेज की मांग उठी उनके हस्बैंड यानी कि जो बेटी थी उनके हस्बैंड और उनके ससुर की तरफ से कि हमें और दहेज चाहिए।
The victim tried to adjust in her matrimonial home but she was harassed both mentally and physically. कहीं ना कहीं जो बेटी थी उसको ये बात पता थी कि मेरे फादर ने शादी करी है मेरी, तो हर घर की परिस्थिति एक सी नहीं होती। तो बेटी ने सोचा कि ठीक है, मुझे ऐसा भी है, मेरा ससुराल है और मुझे इस घर में एडजस्ट करना है। इसके बावजूद भी उनके जो इन लॉज थे, जो ससुराल वाले थे, वो बेटी को फिजिकली और मेंटली हैरेस कर रहे थे, उन पर प्रेशर बना रहे थे कि हमें और दहेज चाहिए, ठीक। अगर दहेज नहीं मिल रहा था तो उसको टॉर्चर कर रहे थे, ताने देना। जैसे हमें सबको पता है क्रुएल्टी में, अगर आप क्रुएल्टी ये नहीं कि आप फिजिकल क्रुएल्टी भी कर रहे हो, अगर आप ताने भी दे रहे हो तो वो भी क्रुएल्टी के डेफिनेशन में आता है, ठीक। तो वही उसको ताने दे रहे थे और क्रुएल्टी हैरेसमेंट कर रहे थे। When the victim got admission to the MD course at Navi Mumbai, the petitioner and his family members became aggressive and threatened her. अब इसी बीच क्या हुआ, <clears throat> जो बेटी थी जिसकी शादी हुई थी वो डॉक्टर तो बनना चाह रही थी और ये बात शादी से पहले भी क्लियर हो गई थी, ठीक। एग्जाम दिया, एग्जाम में क्लियर हुई और नावी मुंबई में उसका एडमिशन हुआ एक कॉलेज में। बट जब एडमिशन हुआ तो उसके हस्बैंड, उसके फादर जो ससुर थे, वो इस बात से हुए नाराज़ कि नहीं आप डॉक्टर कैसे बन सकती हैं, और उसको धमकाने लगे, डराने लगे कि अगर तुम गई नावी मुंबई एडमिशन लेने तो ठीक नहीं होगा तुम्हारे और तुम्हारे परिवार के लिए, तो तुमको यहीं रहना है, हमारे घर में डॉक्टर वॉक्टर कुछ नहीं बनना, ठीक। The petitioner threatened to divorce her and sent a written divorce on 25th April 2022 by leveling false and baseless allegations. अब क्या हुआ, इसी बीच जब उसको डॉक्टर नहीं बनने दिया तो वो वापस अपने मायके चली गई, अपने घर, अपने फादर के पास। फादर के पास है कि उसने फादर को सारी बात बताई कि ऐसे ऐसे मुझे डॉक्टर नहीं बनने दिया जा रहा है, इवन हमने पहले भी कंडीशंस रखी थी और सबने हाँ बोला था कि हाँ आप आयुर्वेदिक डॉक्टर बनना चाहते हैं तो हम सपोर्ट करेंगे और आप डॉक्टर बनोगे। अब जब मेरा एडमिशन हो गया, मुझे एडमिशन लेने से मना कर रहे हैं। इसी बीच क्या हुआ, हस्बैंड ने एक लेटर लिखा और लेटर में लिख दिया कि मैं तुमको डाइवोर्स दे रहा हूँ और अब हमारा हो गया तलाक, डाइवोर्स दे रहा हूँ, यानी तलाक उन्होंने रिटर्न में लिख दिया, यानी रिटर्न डाइवोर्स दे दिया। कब? 25 अप्रैल 2022 को। और फादर का कहना है कि उस डाइवोर्स में जो उन्होंने लिखा, उन्होंने जो आरोप लगाए मेरी बेटी पे, वो सारे के सारे झूठे हैं। आरोप कुछ ल, कुछ भी लगाया हो कि हमारा ध्यान नहीं रखती या हमारे हमारे साथ बदतमीजी करती है, जो भी कुछ है, फादर ने बोला कि मेरी बेटी को जो रिटर्न डाइवोर्स दिया गया उसमें जो उन्होंने एलिगेशंस लगाए, आरोप लगाए, वो सारे के सारे झूठे हैं, ठीक। FIR was lodged against the petitioner and contended that divorce sent by the petitioner was a violation of section 3 of the Muslim Women Protection of Rights of Marriage Act 2019। यानी कि जब हस्बैंड, जब फादर पुलिस स्टेशन गए एफआईआर कराने, तो उन्होंने एफआईआर करा तो ये बोला कि ये जो डाइवोर्स दिया गया है ये सेक्शन 3 के अगेंस्ट है, जो दो हज़ार नए, उन्नीस में नया कानून आया था, उस कानून के अंतर्गत आप आ, आ, आप, आप ट्रिपल तलाक नहीं दे सकते। तो हस्बैंड फादर ने बोला कि ये जो तलाक दिया गया है ये इस कानून के अंतर्गत नहीं है, यानी इस कानून के अंतर्गत है और आप तलाक नहीं दे सकते। इसके बावजूद भी आपने तलाक दिया तो आपके अगेंस्ट आपने क्या कर दिया, आपने कर दिया अपराध और आपके अगेंस्ट एफआईआर होगी और फादर चले गए एफआईआर कराने। Petitioner move to the Himachal Pradesh High Court for quashing the FIR. अब ये बात भाई ये बहुत स्वाभाविक है, एफआईआर होगी तो पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी, पूछताछ करेगी। अब जब ये बात पता, पता चली हस्बैंड को कि मैंने जो रिटर्न डाइवोर्स भेजा उसके अगेंस्ट हो गई एफआईआर, अब पुलिस मेरे पीछे है, मेरे से पूछताछ कर रही है, मुझे गिरफ्तार करना चाहती है, तो हस्बैंड सीधा कहाँ गए, हिमाचल प्रदेश। यानी ये जो मैटर है ये हिमाचल प्रदेश स्टेट का मैटर है। अब हस्बैंड गए सीधा हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट और उन्होंने अर्जी लगाई कि साहब ऐसे ऐसे मुझे झूठा फंसाया जा रहा है और जो मेरे खिलाफ एफआईआर हुई है उसको रद्द कर दिया जाए, उसको क्वैश कर दिया जाए। उन्होंने ये पिटीशन हाई कोर्ट में लगाई। ठीक, आइए जानते हैं अब आगे क्या हुआ। The court stated that the Mohammedan law does not provide a single mode of talaq but multiple modes, and out of these modes legislature had only prohibited talaq e biddat or any other similar forms of talaq having the effect of instantaneous or irrevocable divorce pronounced by the husband. अब यहाँ पे क्या हुआ, कोर्ट ने क्या बोला, कोर्ट ने बोला है कि जो मुस्लिम लॉ है, मोहम्मदन लॉ है, वहां पे खाली एक ही तरीका नहीं है तलाक देने का, वहां पे तीन तीन तरीके हैं तलाक देने के। पहला तरीका, पहला तरीका है आपका तलाक अहसन, दूसरा तलाक ए हसन एंड तीसरा है तलाक ए बिद्दत। ठीक, ये तीन तरीके से आप तलाक दे सकते थे अपनी वाइफ को। बट कोर्ट ने बोला है कि जो लेजिस्लेचर है उन्होंने जो 2019 में कानून बनाया उस कानून के अंतर्गत तलाक ए बिद्दत अगर आप करते हो तो आपको सजा मिलेगी, आपने अपराध किया है। ठीक, ये बोला था कोर्ट ने। अब कुछ जान लेते हैं कि तलाक होते कैसे हैं। मुस्लिम लॉ में जो आप तीन तरीके से तलाक देते हो वो देते कैसे हो। पहला जो है तलाक हसन, it becomes irrevocable on the expiration of the period of iddat. जैसे कि हम सब जानते हैं अगर कोई आ, मुस्लिम हस्बैंड अपनी वाइफ को तलाक देता है तो तलाक देने के बाद जो वाइफ होती है उसको इद्दत करनी पड़ती है, यानी कि उसको एक बंद कमरे में रहना पड़ता है, वो किसी और आ, बाहर के सिटीजन, बाहर के मेंबर से नहीं मिल सकती। यानी कि इसका जो मकसद होता है, इसका जो ऑब्जेक्टिव होता है इद्दत परफॉर्म करने का, वो ये होता है ये जानना कि जो तलाक हो गया है, क्या अब जिस हस्बैंड ने तलाक दिया है और जिस वाइफ को दिया है, क्या वो वाइफ प्रेग्नेंट है। ठीक, ये एक मकसद होता है जानने का, ऑब्जेक्टिव इद्दत का ये होता है कि अब ये वाइफ क्या प्रेग्नेंट है या नहीं। ठीक, तो यहाँ पे लिखा है तलाक अहसन, यानी कि अगर आप तलाक अहसन के अकॉर्डिंग उसके अंतर्गत आते हुए तलाक देते हो तो तलाक देते ही ऐसा नहीं है कि आपकी शादी खत्म हो गई, यानी कि अभी भी चांस है आप अपने तलाक को वापस ले सको। यानी कि हस्बैंड ने अगर तलाक दिया तो अभी भी उसके पास चांस है कि वो उस तलाक को वापस ले ले, अपनी शादी को बचाए रखे। ठीक, अगर आपका जो इद्दत पीरियड है वो खत्म नहीं हुआ। ठीक, दूसरा है तलाक हसन, the talaq becomes irrevocable on the pronouncement of third talaq irrespective of the expiration of the iddat। अब क्या होता है, तलाक हसन में तीन बार तलाक बोलना है। अब जैसे ही आपने तीसरी बार तलाक बोल दिया तो आपकी जो शादी है वो खत्म हो गई, यानी कि जो गुंजाइश थी आपको कि अपनी शादी आप प्रोटेक्ट कर सकते हो, तलाक हसन में नहीं है। जैसे ही आपने तीसरी बार तलाक बोला आपकी शादी हो गई खत्म। अब देखिए तीसरी बार तलाक बोलना ऐसा नहीं है कि आप इकट्ठा बोल दो तलाक तलाक तलाक, उसका भी टाइम होता है। एक बार तलाक बोला, फिर कुछ महीने बाद या कुछ डेज बाद दूसरी बार तलाक बोला। अगर उस टाइम तक भी, दूसरी बार तलाक बोलने के टाइम तक भी अगर हस्बैंड ने अपनी उस तलाक को वापस नहीं लिया, रिवोक कर लिया, वापस ले लिया, तो आपकी शादी बच गई। और अगर रिवोक नहीं करा और तीसरी बार तलाक बोल दिया तो अब आपकी शादी खत्म हो गई, अब आपको मिल चुका है तलाक। ठीक, तलाक हसन ये होता है। तलाक बिद्दत होता है कि अगर हस्बैंड ने अपनी वाइफ को एक ही सांस में तीन बार तलाक बोल दिया कि मैं तुमको तलाक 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 देता हूं, तो जैसे ही तीन बार तलाक बोला, तलाक हो चुका, आपकी शादी खत्म हो गई। अब ये जो तलाक बिद्दत है इसमें कोई भी गुंजाइश नहीं है कि आप अपनी शादी को बचा सको या अपने जो तलाक दिया है उसको वापस ले सको। तो 2017 में कोर्ट ने जिस तलाक को असंवैधानिक घोषित किया था वो था तलाक बिद्दत, कि अब ये जो तलाक बिद्दत है अगर इसके अंतर्गत आप कोई तलाक देते हो तो ये अपराध है, अपराध की श्रेणी में आएगा। ठीक, तो कोर्ट ने यही बोला है तीन तरीके से आप तलाक दे सकते हो, तलाक हसन, तलाक तलाक हसन, तलाक हसन और तलाक बिद्दत। और कोर्ट ने बोला कि ये वाला जो तलाक है तलाक बिद्दत, ये असंवैधानिक घोषित किया गया, बाकी की जो ये दो तलाक हैं ये अभी भी एग्जिस्ट करते हैं, यानी कि मुस्लिम हस्बैंड इन दो माध्यम से तलाक दे सकते हैं। ठीक, The court stated that the letter written by the petitioner didn't fall within the definition of talaq biddat. Court ने बोला कि हस्बैंड ने जो रिटन डाइवोर्स भेजा है वो तलाक बिद्दत के अंतर्गत आता ही नहीं है, क्योंकि उन्होंने उसमें एक बार तलाक लिखा था। ठीक, and was not punishable under section three of the act, और इस वजह से जो हस्बैंड है वो सेक्शन थ्री में फॉल ही नहीं करता, उसको सजा नहीं मिलेगी। As petition conveyed the first communication of talaq as required by law by pronouncing the word, word talaq. जैसे मैंने आपको बताया था तलाक हसन हो तलाक अहसन हो, तीन बार तलाक तो बोलना है, बट कुछ टाइम में आपने आज बोल दिया, कल बोलना है, फिर परसों बोलना है, ठीक, यानी कि आपको दो तलाक के बीच में कुछ टाइम लेना है। तो हस्बैंड ने वही किया, रिटर्न तलाक भेजा तो एक बार तलाक बोला, बाकी के दो तलाक रह रहे थे बोलना। ठीक, तो कोर्ट ने यही बोला कि ये जो तलाक वर्ड उसने लिखा वो उसने कम्युनिकेट किया है कि मैंने आपको पहला तलाक दे दिया है, इसका मतलब ये नहीं कि तलाक बिद्दत हो चुका है। ठीक।
It is nowhere mentioned that the talaq had become irrevocable or had the effect of instantaneous divorce and therefore not punishable under Muslim Protection Act, Muslim Women Protection Act 2019। और कोर्ट ने यह भी बोला कि जब इन्वेस्टिगेशन हुई तो इन्वेस्टिगेशन होने के बाद ये कहीं पे भी मेंशन नहीं है, कहीं पे भी पता नहीं चला, कोई भी एविडेंस नहीं था कि हस्बैंड की जो मंशा थी वो तलाक बिद्दत देने की थी या हस्बैंड ने किसी चीज़ पर तीन बार तलाक लिखा हो। तो हस्बैंड ने क्या करा, तलाक, तलाक अहसन या तलाक हसन देना चाह रहा था, ना कि तलाक बिद्दत। तो इस वजह से क्या हुआ, हिमाचल, हिमाचल प्रदेश की जो हाई कोर्ट है उन्होंने ये बोल दिया कि जो आपने पिटीशन फाइल करी है एफआईआर ख़त्म करने की, ये तो हम नहीं कर रहे क्योंकि मुकदमा दर्ज हुआ है, तो जो निचली अदालत है उसका जो प्रोसीजर है वो फॉलो करते हुए अपना केस ख़त्म करेगी। हाँ, भले ही हम ये मानते हैं कि जो आपने तलाक भेजा है वो तलाक के बिद्दत नहीं है, इस वजह से आपको पनिशमेंट तो नहीं मिलेगी, बट जो प्रोसीजर है, जो कोर्ट के पास और एविडेंसेस आएंगे उसके अकॉर्डिंग ही ये केस आगे चलेगा। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा मुस्लिम लॉ के अंतर्गत तीन तरीके से कैसे तलाक देते थे, कौन सा तलाक कोर्ट ने असंवैधानिक घोषित किया है एंड इस केस में क्या हुआ है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.